हेलो बच्चो आप बिल्कुल सही समझ रहें ये केला मैंने क्रिया कलाब के करने के लिए ही लाया है लेकिन क्या आप जानते हैं इसमें विशेश प्रकार के उतक होते हैं चलिए इसे देखने के लिए हम क्रिया कलाब शुरू करते हैं इसके लिए हमें चाहिए वाज ग्लास, स्लाइड, पानी, आयोडिन, बिलियन, ब्रश, कवर स्लिप, ब्लेट सबसे पहले हम केले को छीलेंगे और इसके नर्म हिस्से को ब्लेट की सहायता से निकालेंगे और इसे वाज ग्लास में रख देंगे इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि इसकी कोशिकाय सूख न जाए अगर इसकी कोशिकाय सूख जाती है तो हम इसे माइक्रोस्कोप में ठीक से नहीं देख पाएंगे अब फॉर्सेप की सहायता से इसे थोड़ा सा हम मसल देते हैं और इसके थोड़ी से हिस्से को हम स्लाइड पर ले लेते हैं हमारे पास डिसेक्टिंग नीडल है इससे इसको हम अच्छे से अलग-अलग कर देंगे ताकि इसकी कुश्षी काय हमको माइक्रोस्कूप में अच्छे से दिखाए दे कुछ इस प्रकार से इसमें अब थोड़ा सा आयोडीन विलियन डालेंगे ताकि केले में उपस्तित स्टार्ज के कंड आयोडीन विलियन डालने से गहरे नीले रंके हो जाते हैं जो गुच्छे के रूप में हमें सुक्ष्म दर्शि में दिखाए देंगे अब कवर स्लिप लेंगे और इसे नीडल की सायता से धीरे धीरे स्लाइड के उपर हम रखेंगे ध्यान रखें बच्चों जब हम इस कवर स्लिप को रखते हैं तो हमें बहुत धीरे से रखना है ताकि हवा के बुलबुले इसमें प्रवेश्ण न करें तो देखिए हमारी स्लाइड तैयार हो गई चलिए इसको हम देखते हैं अ तो सुक्ष्मदर्शी में आपको जो कोशिकाय दिखाई दी वो छोटी छोटी थी और इनकी कोशिका जिल्ली रेखा की तरह बारिक थी और इसमें जो कोशिका द्रव्य पाया जाता है वो कोशिका द्रव्य कणिका मैं होता है मतलब कणिका की रूप में होता है और इसकी मात्रा बहुत कम होती है और इन कोशिकाओं का अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इन में अंतिर कोशिकी अस्थान मतलब इंटर सेललर स्पेस भी पाया जाता है और इस प्रकार की कोशिका अगर आपको दिखाई देती है तो इससे हम ब्रिदुतक उतक या पैरेंकायमेटर्स टिशू कहते हैं